तो गाइज़ आज की वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि vodafone idea जो पिछले एक महीने से 40 परसेंट तक के रिटर्न दे चुका है और जो कि हाल ही पाँच दिन में हुआ है ये, तो यहाँ पे इन्वेस्टमेंट क्या आने लगी है या कौन सी ऐसी न्यूज़ है जो कि इसके फेवर में है या कंपनी को कुछ रिलीफ मिलने वाला है, इस चीज़ के बारे में आज बात करूँगा। और ये ज़रूर बोलूँगा कि स्टॉक मार्केट जो है, जब जहाँ तक मैंने सीखा है या इन्वेस्टेड रहा हूँ, ये बता सकता हूँ कि शॉर्ट टर्म मार्केट जो होता है वो स्टॉक मार्केट नहीं होता है। स्टॉक मार्केट का मतलब ही यही है, अगर आप इन्वेस्टिंग कर रहे हो तो लॉन्ग टर्म व्यू, और लॉन्ग टर्म व्यू पाँच दिन या दस दिन के स्टॉक मूवमेंट से डिसाइड नहीं होता। यानी अगर आपका स्टॉक पाँच दिन में पाँच से दस परसेंट गिर गया तो उससे आप अपने स्टॉक पे लॉन्ग टर्म का व्यू चेंज नहीं कर देते हैं। इसी तरीके से अगर आपका स्टॉक पाँच से छः दिन में अगर दस परसेंट बीस परसेंट बढ़ जाता है तो इससे उस स्टॉक की लॉन्ग टर्म की कहानी बदल नहीं जाती है। तो अगर आपको ये बात समझ आ रही है तो आप समझ सकते हो मैं क्या कह रहा हूँ। और बात करते हैं vodafone Idea की, आखिर ऐसा क्या बदल गया है जो हमें एक महीने में चालीस परसेंट तक का रिटर्न मिला है। वैसे अगर चालीस परसेंट की बात हो रही है तो हमारे जो स्टॉक्स है वो अच्छे खासे चल रहे हैं। आपने वीडियोस नहीं देखी है तो आप देख सकते हो। I C T C जिस लेवल पे से हमने रिकमेंड किया है वहाँ से चालीस परसेंट अप हो चुका है और अभी फ़िलहाल उस लेवल पे है जहाँ पे थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग आप कर सकते हो, ठीक है। और अजंता सोया भी भाग रहा है बहुत अच्छे तरीके से। यहाँ आप देख सकते हैं, हम लॉन्ग टर्म की व्यू की बात करेंगे तो एक साल और उससे ज़्यादा ही, तो यहाँ पे एक साल के माइनस ट्वेंटी फोर परसेंट, दो साल में कुछ गेन है, लेकिन पाँच साल में वापस एटी टू परसेंट तक नेगेटिव रिटर्न है। एंड अब मेरे को क्या चाहिए यहाँ पे, इस कंपनी में अगर रिवाइवल होता है, अगर टर्न अराउंड स्टोरी है, तो मुझे सिर्फ और सिर्फ एक चीज़ चाहिए होती है कि कंपनी पे जो कर्जा है यानी लोन, उसके एसेट के बराबर है। यानी अगर, अगर कंपनी को कभी नौबत आए जो उसके एसेट से उसे चुकाना पड़े तो कंपनी के पास नेट जीरो बचेगा, यानी किसी के हाथ में कुछ नहीं आने वाला, सिर्फ लोन लेंडर्स के हाथ में आएगा। उसके बाद कंपनी को कब आप पिक करना शुरू कर सकते हैं, आप ये देखिएगा, बस बॉटम लाइन देखिएगा कंपनी की, जो धंधा कर रही है उस धंधे पे कंपनी पैसा जनरेट कर रही है कि नहीं कर रही। और जहाँ तक अभी लग रहा है 2017 के बाद से कंपनी के जो लॉसेस है वो नेगेटिव में बढ़ते ही जा रहे हैं। आप यहाँ देख सकते हो 800 था, उसके बाद 4000 करोड़, और ये करोड़ की वैल्यू है, आप यहाँ लाख की नहीं समझिए, यहाँ ये करोड़ की वैल्यू लिखी हुई है, आप यहाँ ऊपर देख सकते हैं करोड़ में आपकी वो वैल्यू है। और इतनी ज़्यादा लॉसेस के बाद भी कंपनी अगर सर्वाइव कर रही है, अगर आप सिर्फ एक नॉर्मल बिजनेस डालते हो और वहाँ पे आपको अपने एसेट्स के इक्वल में लोन लेना पड़ जाए और उसके बाद कंपनी रन करनी पड़े, तो आप समझ सकते हो क्या हो सकता है कंपनी के साथ। अब यहाँ आगे देखने की कोई ज़रूरत है नहीं। और उसके बाद न्यूज़ की बात करूँ तो जैसा कि मैंने स्टार्टिंग में बताया, कंपनी अगर आप कोई भी लेते हो तो अगर उसमें एक महीने की गिरावट होती है तो आप उससे अपने उस कंपनी के लॉन्ग टर्म गोल को नहीं चेंज कर सकते। आप उसे चेंज नहीं करोगे, क्योंकि जिस वजह से आपने वो कंपनी पिक की है उस वजह को लेके ही आप उसको आगे बढ़ोगे। अगर दो से तीन दिन कंपनी में गिरावट है तो इसका मतलब ये नहीं कि आप उससे घबरा के उस कंपनी के लॉन्ग टर्म गोल जो आपने सेट किए थे वो चेंज करने लग जाओ, तो वो आपकी इन्वेस्टिंग नहीं है। और अगर उस तरीके का आपका बिहेवियर है तो मेरे ख्याल से वहाँ पे आपको थोड़ी और कंपनी में स्टडी करनी चाहिए कि आखिर मैंने वो कंपनी बाई क्यों की थी। तो अब ये आप डिसाइड कर सकते हैं कि यहाँ दो तीन दिन का जो रैली मिला है या इसके जैसे किसी और शेयर में भी, वो सब शेयर क्या इस रैली को जो बुल मार्केट कहते हैं, बुल मार्केट में घोड़े से गधे भी भागते हैं और उसमें डिफ्रेंशिएट करना बहुत मुश्किल होता है। और जब बियर मार्केट आता है तो सब जहाँ से चलते हैं वहीं आ जाते हैं वापस। मैं कभी ये सजेशन तो नहीं दूंगा अपने व्यूवर्स को कि वो आइडिया, यस बैंक, आरकॉम जैसे किसी भी शेयर में इन्वेस्ट करे। इसके बदले आप बहुत सारे ऐसे स्टॉक्स हैं जो आप इन्वेस्ट कर सकते हो और सेम अमाउंट ऑफ रिटर्न ले सकते हो, वो भी लॉन्ग टर्म इससे दुगने रिटर्न दे सकते हो। जैसा कि हमने पिछले वीडियोस में आपको बताया है, अजंता सोया हो गया, आपने जो अभी लिया है वो अच्छा खासा रैली दे चुका है, एंड आईआरसीटीसी तो दे ही रहा है, हवाओं में है बिल्कुल। अगर आपका स्टॉक नीचे आ रहा है तो ये तो आपके लिए अच्छी बात है, लेकिन यहाँ पे, यहाँ पे अगर स्टॉक नीचे आता है तो उसकी कोई गारंटी नहीं लेता कौन कितना नीचे आ सकता है, क्योंकि बिजनेस तो चल ही नहीं रहा ना। आप किस, किस बेसिस पे आप इस स्टॉक को क्लासीफाई करोगे कि हाँ ये स्टॉक अब यहाँ से ऊपर जाएगा, क्यों? क्योंकि क्वार्टरली रिजल्ट आया, चलो अच्छा आया रिजल्ट तो यहाँ से अब स्टॉक रैली देना चालू करेगा। लेकिन यहाँ तो क्वार्टरली रिजल्ट भी सेम टू सेम पिछले रिजल्ट से या तो बुरे या उससे थोड़े अच्छे आ सकते हैं, लेकिन वो रहेंगे तो नेगेटिव ही। तो आप इसमें डिसाइड नहीं कर सकते, यहाँ सेंटिमेंटल प्ले होता है। और इसके बाद बहुत लॉस करने के बाद भी जो सीखा है वो आपको मैं बता रहा हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगती हो या कुछ भी पसंद आता हो तो फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर कीजिएगा, उन्हें भी आइडिया दीजिए कि ऐसे जो स्टॉक्स होते हैं, होते तो सस्ते हैं लेकिन आपकी जेब पे बहुत भारी पड़ते हैं। तो thank you for watching, have a nice day.